सब्सक्राइब कीजिए only MS word को और बेल आइकन को दबाइए हमारे नए वीडियोस देखने के लिए।
तो फ्रेंड्स इस वीडियो में जानेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में पूरी टेबल के जितने भी बॉर्डर हैं सबका कलर कैसे बदलते हैं एक साथ। ठीक है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने एक टेबल बनाई हुई है। अब यहाँ पर जितने भी बॉर्डर है वो सबका कलर जो है वो ब्लैक है। तो अगर हमें ये कलर बदलना है तो हमको जाना है लेफ्ट हैंड साइड में, ये प्लस का साइन आपको यहाँ पर दिख रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए और आपकी टेबल जो है वो सेलेक्ट हो जाएगी। तो जब टेबल सेलेक्ट हो जाएगी तो ऊपर दो नए टैब दिखाई पड़ेंगे, डिजाइन टैब और लेआउट टैब। ये दो टैब आपको यहाँ पे दिखाई पड़ेंगे। ये दो टैब आपको तभी दिखाई पड़ेंगे जब आप टेबल जो है वो सेलेक्ट करेंगे। तो हमको जाना है डिजाइन टैब में, ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिए। नीचे आपको स्टाइल वाला ऑप्शन दिखाई पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पर हमें इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है, ठीक है, ये रहा ड्रॉप डाउन। तो जैसे ही आप ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपको देखिए बहुत सारी टेबल्स के ऑप्शन दिखाई पड़ेंगे। तो हमको जाना है मॉडिफाई टेबल स्टाइल पे, ये रहा मॉडिफाई टेबल स्टाइल, इस पे क्लिक कर दीजिए तो मॉडिफाई स्टाइल का एक छोटा सा विंडो ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा हमें क्या करना है। यहाँ पर सबसे पहले आप ये ध्यान दीजिए कि apply formatting to whole table select होना चाहिए, ठीक है। यहाँ देखिए होल टेबल पहले से सेलेक्ट है, अगर नहीं सेलेक्ट हो तो यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और यहाँ से पहला वाला ऑप्शन जो है होल टेबल वाला वो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद ये रहा बॉर्डर कलर का ऑप्शन, फिलहाल ब्लैक में शो कर रहा है। इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और यहाँ से कोई भी कलर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए कि मैं ये ब्लू सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो जैसे ही मैं ब्लू पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे कलर जो है वो बदल गया टेबल का। अब नीचे ओके का बटन है, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो पूरी टेबल का जो कलर है वो चेंज हो गया।